Welcome students, class tenth के Exam Preparation के part-2 में आपका स्वागत है। आज हमने आपके फर्स्ट फ्लाइट पोएट्री के क्वेश्चंस और आंसर्स प्रिपेयर किए हैं, जैसा कि हमने पिछले पार्ट में भी किए थे, और उसी ट्रिक के साथ में जहां पर क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं लेकिन आंसर्स बहुत कम याद करने पड़ेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके लिए लिया है हमने how to tell wild animals से। क्वेश्चन है why does the poet say that a bear hug may confuse a novice, यानी एक नौसिखिए को भालू का गले मिलना किस प्रकार से भ्रमित कर सकता है। इसी का तो है how does a bear confuse a novice, एक जो नौसिखिया है उसे किस तरीके से एक भालू जो बेयर होता है वो कंफ्यूज करता है। आंसर बहुत सिंपल है, a bear is a wild beast. जो बेयर होता है वो भालू, वो एक जंगली जानवर होता है। Whenever a man comes across a bear he hugs him hard. जब भी कोई व्यक्ति का उससे सामना होता है तो उसे टाइटली हार्डली हग करता है, गले लगाता है। In this way he tries to kill him, इस तरीके से वो उसे मारने की कोशिश करता है। A novice may take it as a love, कोई नौसिखिया इसे प्यार समझ बैठता है। He does not know that it is the trick of a bear to kill him, वो ये नहीं समझता कि ये एक बेयर की चालाकी है भालू की उसे मारने की। Question number 2, what does in the world of possession means, यानी स्वामित्व के संसार का क्या अर्थ है। आंसर है it means this world is full of such persons who wants to possess more and more wealth and strength. इसका मतलब है कि इस संसार में ऐसे कई लोग हैं जो पजेस यानी रखना चाहते हैं और ज़्यादा धन और स्ट्रेंथ यानी ताकत। This is the materialistic world, ये एक भौतिकवादी संसार है। Here people value everything against money, यहाँ पर हर व्यक्ति हर चीज़ की कीमत पैसे से लगाते हैं। Question number 3, what does the boy learn from the loss of the ball in the poem. कविता में बॉल के नुकसान से बालक क्या सीखता है, इसी का तो है what does the boy learn. कवि जो यहाँ पर अथवा में क्वेश्चन दिया हुआ है कि बालक क्या सीखता है, और अथवा में फिर है what does the poet say the boy is learning from the loss of the ball. कवि क्या बताता है, मैं क्या कहता है कि बालक बॉल के खोने से क्या सीखता है। और इसी का एक और अथवा है what lesson does the boy learn after the loss of his ball, उसकी बॉल को खोने के बाद बालक क्या शिक्षा प्राप्त करता है। इन सब का मिलाकर छोटा सा आंसर बनाया है, the boy learns how to bear the loss. बच्चा सीखता है कि किस प्रकार से नुकसान का बेयर किया जाता है, बेयर यानी सहन किया जाता है। Loss is compulsory in life, जीवन में लॉस अनिवार्य है, यानी लॉस तो होगा। Everybody must learn this fact to to face the difficult situation of loss. हर किसी को जीवन में कठिन परिस्थिति में जो लॉस की कठिन परिस्थिति आती है, स्थिति आती है, उसको सीखना होगा। ये स्टेंजा हमने आपके अमेंडा पोएम से लिया है और ये थ्री लाइंस देकर आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बहुत शानदार ट्रिक्स हमने बनाए हैं। पहला क्वेश्चन है where is Amanda imagining herself to, यानी अमेंडा अपने आप को कहाँ कल्पना में ले जा रही है। इसका सीधा सा आंसर है अमेंडा इज इमेजिनिंग, ये देखिए लैंग्विड एमराल्ड सी में, where the sole inhabitant is me, जहाँ अकेली इनहेबिटेंट निवासी मैं हूँ, लैंग्विड उदासीन एमराल्ड यानी पन्ना जैसे हरे सागर में। तो हमने आंसर लिख दिया Amanda is imagining herself in a calm green sea, यानी कि शांत ग्रीन सी में। क्वेश्चन टू है what is Amanda imagining herself to be, Amanda अपने आप को क्या कल्पना कर रही है, क्या सोच रही है अपने आप को। Amanda is imagining herself to be a mermaid, वो अपने आप को जल परी समझ रही है, यानी मत्स्य कन्या समझ रही है। Swimming happily in the sea, sea जो सागर में प्रसन्नता से तैर रही है। और थर्ड है, इसका अलग से आंसर नहीं, इन दोनों को मिलाकर हमने आंसर बना दिया है। Why does Amanda want to be a mermaid, जल में तैरने वाली कन्या बने, ऐसा क्यों चाहती है। और इसका आंसर है Amanda wants to be a mermaid to enjoy swimming happily in the calm green sea. ये देखिए इन दोनों का मिलाकर हमने बना दिया। अमेंडा अपने आप को मरमेड बनाना चाहती है कि क्यों, क्योंकि वो चाहती है कि वो शांत हरे सागर में तैरना चाहती है, हैप्पीली यानी प्रसन्नता से। She wants complete freedom and peace, वो पूरी तरीके से स्वतंत्रता चाहती है और शांति चाहती है, इसलिए वो अपने आप को मरमेड बनाना चाहती है, यानी कि मत्स्य कन्या बनाना चाहती है, जल परी बनाना चाहती है। इस प्रकार हमने शॉर्ट एंड स्वीट में आपके टोटल टेन क्वेश्चंस लिए और इनके फाइव आंसर्स बनाए हैं। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके तैयारी में इन्हें जरूर शामिल कीजिए, इन्हें अच्छे से तैयार कीजिए। इस वीडियो को जरूर लाइक शेयर कीजिए और अपने चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स। Thank you.